नमस्कार साथियों, मैं Rakesh purbiya स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल Rakesh purbiya पर। हम पढ़ते हैं आज धातुओं की प्राप्ति किस प्रकार से की जाती है। देखिए आज मैं पार्ट सिक्स लेके आया हूं धातु और अधातु चैप्टर का, तो इसको हम पढ़ेंगे, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आज प्राप्त करेंगे। देखिए हम मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले धातुओं की प्राप्ति। तो धातुओं की जो प्राप्ति होती है, धातु कहां से प्राप्त होते हैं, मैं लिखता हूं धातु कहां से प्राप्त होते हैं, आखिर मिलते कहां से हैं धातु, ये हमें समझना बहुत जरूरी है। तो पहली बात, धातु पृथ्वी की भूपर्पटी से प्राप्त होते हैं। तो अधिकतर धातु कहां से प्राप्त होते हैं? पृथ्वी की भूपर्पटी यानी पृथ्वी की ऊपरी सतह जो होती है वहां से धातु प्राप्त होते हैं। सेकंड पॉइंट लिखता हूं मैं, धातु और कहां से प्राप्त होते हैं? धातु लवणों के रूप में समुद्रों से प्राप्त होते हैं, समुद्रों से प्राप्त होते हैं। तो ये था धातु कहां से प्राप्त होते हैं जो मैंने आपको बताया और आपको समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, हम बहुत ही महत्वपूर्ण डेफिनेशन पढ़ेंगे खनिज के बारे में कि खनिज क्या होता है। ये जरूर एग्जाम में पूछी जाती है स्टूडेंट, और आपको ये डेफिनेशन 101% मैं कहता हूं याद कर लेनी है, क्योंकि बड़ी क्लास के स्टूडेंट हो या छोटी क्लास के स्टूडेंट हो, खनिज की जो डेफिनेशन होती है इसमें अधिकतर स्टूडेंट गलती कर देते हैं। तो स्टूडेंट मैं इसकी डेफिनेशन लिखूंगा, आप इसको ध्यान से समझिएगा। क्या है डेफिनेशन? पृथ्वी की भूपर्पटी पर प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्व या यौगिक खनिज कहलाते हैं। जान लीजिए खनिज किसे कहते हैं? पृथ्वी की सतह भूपर्पटी पर अगर प्रकृति द्वारा जो बने हुए तत्व है, प्रकृति ने बनाया, कोई मानव ने नहीं बनाया, तो प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्व या फिर यौगिक क्या कहलाते हैं? खनिज कहलाते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण परिभाषा है, इसको आप जरूर याद करें। आगे चलते हैं, नेक्स्ट डेफिनेशन आपको बताऊंगा मैं अयस्क की, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण डेफिनेशन है। इसको भी आप समझिए। खनिज जहां विशेष धातु प्राप्त होती है, विशेष धातु पाई जाती है, विशेष धातु पाई जाती है और यह अधिक मात्रा में होती है, अधिक मात्रा में होती है। ये क्या होती है? अधिक मात्रा में होती है और इसे निकालने से फायदा होता है, प्रॉफिट होता है, फायदा होता है, उसे खनिज कहा जाता है, सॉरी अयस्क कहा जाता है, अयस्क कहा जाता है। मान लीजिए खनन किया जा रहा है, वहां से खनिज निकाला जा रहा है, उस खनिज के अंदर कोई विशेष धातु पाई जाती है जो ज्यादा मात्रा में हो, मतलब उस खनिज के अंदर ऐसी धातु जो ज्यादा मात्रा में हो, दूसरी धातु कम हो लेकिन वो ज्यादा मात्रा में हो, और वो ज्यादा मात्रा में जो धातु है वो बहुत ही फायदा पहुंचाती है, मतलब अगर उसे प्राप्त कर लिया जाए तो हमें ज्यादा इनकम होती है, पैसा, पैसा प्राप्त होता है, ज्यादा फायदा होता है, प्रॉफिट होता है। तो ऐसी धातुओं को क्या कहा जाता है? अयस्क कहा जाता है। तो ये डेफिनेशन आप जरूर याद रखें कि अयस्क किसे कहते हैं। तो ये आपको पता चल गया होगा। मैं जैसे कुछ उदाहरण लिख देता हूं। मान लीजिए आपको लोहे के अयस्क की बात करें, लोहे के अयस्क। अब आपको लोहा प्राप्त करना है, कई जगह है, स्थान है, खनन किया जा रहा है, वहां लोहा ज्यादा मात्रा में है, तो लोहा ज्यादा मात्रा में इसका मतलब है उस लोहा कहां से निकाला जाएगा, किसमें से निकाला जाएगा, तो लोहा लोहे के अयस्क में से निकाला जाएगा। तो लोहे के अयस्क के उदाहरण में लिख देता हूं मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट, और एक लिखता हूं मैं हेमेटाइट। ये लोहे के अयस्क हैं, इनसे लोहा प्राप्त किया जाता है। तो लोहे के अयस्क अगर एग्जाम पूछे कौन कौन से होते हैं, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट लोहे के अयस्क होते हैं, जहां से उनसे लोहा निकाला जाता है या प्राप्त किया जाता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा स्टूडेंट। तो आगे चलते हैं। ये मान लो लोहे के अयस्क के मैग्नेटाइट और हेमेटाइट। अब इसमें से मुझे लोहा निकालना है, क्या करना है, लोहे को निकालना है। तो हम कौन सी क्रिया को अपनाएंगे वो समझेंगे। इसको मैं हटा देता हूं, आपको ये समझ में आ गया होगा बिंदु सारे, तो इसको मैं हटा देता हूं स्टूडेंट्स।
अब मैं चाहता हूं अयस्क से धातु प्राप्त करना है, यानी कि लोहा प्राप्त करना है, कोई भी धातु प्राप्त करना है। अयस्क से धातु प्राप्त करना क्या कहलाता है? निष्कर्षण कहलाता है। यह बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको आप समझिए। अयस्क में से अगर आपको धातु प्राप्त करना है तो उस क्रिया को क्या बोला जाता है? निष्कर्षण, निकालना। अयस्क में से धातु को बाहर निकालना, उसको बोला जाता है निष्कर्षण। क्या कहा जाता है? निष्कर्षण। अब ये निष्कर्षण बहुत तरह के होते हैं, जिसको मैं आपको विस्तार से समझाऊंगा, उसको आप ध्यान से समझिए साथियों। तो देखिए, अब मैं आपको बता देता हूं, धातुएं तीन कैटेगरी की होती है। उच्च क्रियाशील होती है, एक तो हाई लेवल की जो ज्यादा क्रिया करती है, जो मैं आपको पढ़ा चुका हूं, पहले बता चुका हूं। मध्यम क्रियाशील, एक होती है निम्न क्रियाशील, बिल्कुल कम क्रिया करने वाली, निम्न क्रियाशील। तो आपको ये समझ में आ गया कि धातु की तीन कैटेगरी की होती है, उच्च क्रियाशील, मध्यम क्रियाशील और निम्न क्रियाशील। अब आप इसको ध्यान से समझिएगा, यहां पर मैं जो बात बता रहा हूं, जो उच्च क्रियाशील धातु होती है उनसे धातु प्राप्त करने की अलग विधि है। मध्यम क्रियाशील जो धातु होती है उनसे धातु अगर आपको प्राप्त करना है तो उनका अलग मेथड है, और निम्न क्रियाशील धातुओं से अगर अयस्कों से धातु प्राप्त करना है तो उसका अलग मेथड होता है। याद रखिए, उच्च क्रियाशील जो धातु होती है उनसे धातु प्राप्त करना है तो उसकी अलग विधि है, मध्यम क्रियाशील धातु है अगर उनसे धातु प्राप्त करना है, से धातु प्राप्त करना है उसकी अलग विधि है, और निम्न क्रियाशील धातु को से धातु प्राप्त करने की अलग विधि होती है। ये आप मैं आपको समझाऊंगा, इसको आप ध्यान से समझिए। तो इसको मैं एक बार हटा देता हूं। देखिए, मैं आपके सामने कुछ अयस्कों के उदाहरण लिखता हूं। फर्स्ट है अपना Cu2O, इसको बोलते हैं क्यूप्राइट। सेकंड है हमारा Cu2S, copper glance, copper glance कहते हैं इसको। थर्ड है हमारा ZnCO3, calamine. ये कुछ अयस्कों के एग्जाम्पल दे रखे स्टूडेंट्स। एक दे रखा है क्यूप्राइट Cu2O, एक दे रखा है कॉपर ग्लांस Cu2S, एक दे रखा है calamine ZnCO3। ये जो अयस्क है ऑक्साइड वाला अयस्क है क्योंकि इसमें ऑक्सीजन है। ये अयस्क जो है वो सल्फाइड वाला अयस्क है क्योंकि इसके अंदर सल्फर है। और ये जो अयस्क है वो कार्बोनेट अयस्क है क्योंकि इसके अंदर कार्बोनेट मौजूद है। तीनों अयस्क अलग अलग तरह के हैं। तो ये ऑक्साइड वाला अयस्क है, ये सल्फाइड वाला अयस्क है और ये कार्बोनेट वाला अयस्क है। आगे चलते हैं हम, इसको मैं हटा देता हूं, ध्यान से समझिए। अयस्क से धातु प्राप्त करने का मेथड याद करना है आपको। अयस्क है, सबसे पहले उसका सांद्रण करना पड़ेगा। हमें क्या करना प्राप्त करना पड़ेगा? सांद्रण करना पड़ेगा। और सांद्रण करने के बाद में तत्व का पृथक्करण करना पड़ेगा, तत्व का पृथक्करण करना पड़ेगा, तत्व को अलग करना पड़ेगा। उसके बाद धातु का शुद्धिकरण करना पड़ेगा, धातु का शुद्धिकरण, सफाई करनी पड़ेगी, शुद्धिकरण करना पड़ेगा। ये तीन मेथड आपको, चार मेथड आपको याद रखना। जैसे आपको अयस्क का सांद्रण किस प्रकार किया जाएगा, अयस्क का सांद्रण किया जाएगा, सांद्रण के बाद तत्व का पृथक्करण किया जाएगा, फिर धातु का शुद्धिकरण किया जाएगा। अब देखिए अयस्क का जो सांद्रण किया जाता है, क्यों किया जाता है? क्योंकि अयस्क में विभिन्न प्रकार की अशुद्धियां होती है, उन अशुद्धियों को गैंग कहा जाता है। उस गैंग को निकालना बहुत जरूरी होता है, नहीं तो ये अशुद्धियां आगे भी साथ साथ चलती रहती है। तो अयस्कों का सांद्रण करने का तात्पर्य यह है कि अयस्कों से में मिली हुई अशुद्धियों को बाहर निकालना। तो अयस्कों में जो अशुद्धियां होती है उन्हें क्या कहा जाता है? गैंग कहा जाता है। तो एग्जाम पूछे अगर आपको डेफिनेशन गैंग किसे कहते हैं, अयस्कों में पाई जाने वाली मिट्टी, कंकड़, रेत वाली जो अशुद्धियां पाई जाती है उसे गैंग कहा जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। आगे चलते हैं हम अयस्क का सांद्रण, मैं आपको थोड़ा आगे समझूंगा, अयस्क का सांद्रण समझूंगा। देखिए मैं जो चार्ट बना रहा हूं ये आपको याद होना चाहिए। अयस्क का सांद्रण, इसको आप ध्यान से समझेंगे। तीन तरह के धातु होते हैं, उच्च क्रियाशील, सेकंड होते हैं मध्यम क्रियाशील, तीसरे तरह के होते हैं निम्न क्रियाशील। तो उच्च क्रियाशील धातु कैसे प्राप्त किए जाते हैं, मध्यम क्रियाशील धातु कैसे प्राप्त किए जाते हैं और निम्न क्रियाशील धातु कैसे प्राप्त किए जाते हैं अयस्क का सांद्रण करके, ये आपको समझना है। तो सबसे पहले जो मतलब उच्च क्रियाशील धातु होते हैं उनको प्राप्त करने के लिए क्या किया जाता है, अयस्कों को क्या किया जाता है, गलित अवस्था में धातु का विद्युत अपघटन किया जाता है, धातु का विद्युत अपघटन किया जाता है। जो उच्च क्रियाशील धातु अगर आपको प्राप्त करनी है अयस्क में से, तो क्या किया जाएगा, गलित अवस्था में धातु का विद्युत अपघटन करके उन धातुओं को प्राप्त किया जाता है और हमें शुद्ध धातु प्राप्त हो जाती है। कौन सी धातु प्राप्त हो जाती है? शुद्ध धातु आसानी से प्राप्त हो जाती है। सेकंड हम चलते हैं मध्यम क्रियाशील धातु। तो मध्यम क्रियाशील धातुओं के अंदर मान लो दो तरह के अयस्क है आपके पास, एक है कार्बोनेट अयस्क और एक अयस्क मौजूद है आपके पास में सल्फाइड अयस्क। जिसमें सल्फर होता है वो सल्फाइड अयस्क कहलाते हैं और जिसमें कार्बोनेट होते हैं कार्बोनेट अयस्क कहलाते हैं। मान लो आपके पास कार्बोनेट अयस्क है, इस कार्बोनेट अयस्क को आपको निस्तापन करना पड़ेगा। इसका क्या करना पड़ेगा? निस्तापन करना पड़ेगा। और सल्फाइड अयस्क का आपको भर्जन करना पड़ेगा, भर्जन की विधि इस्तेमाल करनी पड़ेगी। कार्बोनेट अयस्क के लिए निस्तापन की विधि यूज करनी पड़ेगी और सल्फाइड अयस्क के लिए आपको भर्जन की विधि यूज करनी पड़ेगी। कार्बोनेट अयस्क के लिए जो निस्तापन की विधि यूज करते हैं उसमें ध्यान दीजिए, वायु सीमित मात्रा में लेंगे, वायु सीमित मात्रा में होनी चाहिए, सीमित मात्रा में, और इसमें वायु अधिक मात्रा में होनी चाहिए। तो अब ध्यान दीजिए, कार्बन डाइऑक्साइड को निस्तापन विधि द्वारा हम क्या करेंगे, किसमें चेंज कर देंगे, और सल्फाइड डाइऑक्साइड को भी भर्जन विधि से किसमें चेंज करेंगे, मैं दोनों को साथ में लिखता हूं। हम इसको धातु के ऑक्साइड प्राप्त करेंगे, इससे धातु के ऑक्साइड प्राप्त हो जाएंगे क्योंकि धातु के साथ ऑक्सीजन आ जाएगी, और धातु के साथ ऑक्सीजन आने पर इसका हम क्या करेंगे, अपचयन करेंगे। क्या करेंगे इसका अपचयन, और अपचयन करने के बाद धातु का शोधन किया जाता है, धातु का शोधन किया जाएगा, साफ किया जाएगा, धातु को साफ किया जाएगा। तो ये आपको याद रखना है, मध्यम क्रियाशील धातु बहुत इंपॉर्टेंट है। जो कार्बोनेट अयस्क होते हैं और जो सल्फाइड अयस्क होते हैं, इनको हमें धातु ऑक्साइड में चेंज करना है। तो कार्बोनेट अयस्क के लिए निस्तापन विधि का यूज किया जाता है, सल्फाइड अयस्क के लिए भर्जन विधि का यूज किया जाता है। निस्तापन विधि में वायु सीमित मात्रा में ली जाती है और सल्फाइड अयस्क और भर्जन विधि में वायु अधिक मात्रा में ली जाती है। इन दोनों ही विधियों के अंदर धातु किसमें चेंज होता था, धातु के ऑक्साइड में चेंज हो जाता है, और धातु ऑक्साइड का क्या किया जाता है, अपचयन किया जाता है और धातु का शोधन हो जाता है। मान लीजिए यहाँ हम क्या करते हैं, धातु के ऑक्साइड प्राप्त कर लेते हैं। मान लीजिए मैं कोई एक धातु का ऑक्साइड यहाँ लिख देता हूँ, मैं इधर लिख देता हूँ, ये धातु का ऑक्साइड आपने प्राप्त कर लिया, जैसे जेड एन ओ। तो हमको क्या करना है, इसका अपचयन करना है। क्या करना है, अपचयन। तो इसकी क्रिया कार्बन से करवाई जाएगी। किससे करवाई जाएगी, कार्बन से। और कार्बन से करवाने से क्या होगा, सी की क्रिया ओ से होने पर जिंक बाहर हो जाएगा, धातु बाहर हो जाएगी और ये कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बाहर निकल जाएगी। इस तरह ये अपचयन हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, अपचयन, और धातु हमें प्राप्त हो जाएगी। ये धातु हमें प्राप्त हो जाएगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें धातु ऑक्साइड बनाना बहुत जरूरी। बिना धातु ऑक्साइड बने हम निस्तापन और भर्जन करने के बाद ही धातु ऑक्साइड आसानी से बन सकते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया। निम्न क्रियाशील धातुओं में याद रखें, इसमें सल्फाइड अयस्क आते हैं। मान लो इसमें सिर्फ सल्फाइड अयस्क ही यूज आते हैं, सल्फाइड अयस्क। तो इसके लिए मैंने बता रखा सल्फाइड अयस्क के लिए कौन सी विधि यूज करेंगे हम, भर्जन। और भर्जन के बाद में क्या बनेगा, धातु के ऑक्साइड बनेंगे, धातु के ऑक्साइड बनेंगे और उसका क्या किया जाएगा, अपचयन किया जाएगा। और अपचयन करने के बाद में क्या प्राप्त होगी, शुद्ध धातु प्राप्त हो जाएगी, शुद्ध धातु हमें प्राप्त हो जाएगी। इस तरह ये चार्ट आपको स्टूडेंट्स याद करना है कि एस का सांद्रण किस प्रकार से किया जाता है। ये चार्ट पूरा आपको याद हो जाएगा तो यहां से कोई सा भी क्वेश्चन आएगा आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो स्टूडेंट आज के लिए मैं आपको इतना ही समझा रहा हूं। कल मैं फिर आऊंगा एक नए वीडियो लेके और उसको मैं टॉपिक को लास्ट अंतिम चरण, अंतिम स्टेप की तरफ ले जाऊंगा और हमारा लेसन समाप्त हो जाएगा धातु और अधातु का। तो मेरे ख्याल से आपको ये जो टॉपिक है समझ में आ गया होगा। दो तीन बार वीडियो को जरूर देख लें, पूरा टॉपिक आपको समझ में आ जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।